डाक मतलब मेल और पोस्टल सिस्टम, बंगलो का मतलब जब ब्रिटिश आर्मी ऑफिसर्स ट्रैवल के दौरान रात को किसी बंगलो पर ठहरते थे, डिनर करते थे और इसके लिए पे करते थे। Hello friends, welcome back to my channel. Chicken dak bungalow के लिए एक KG chicken लिया है, इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसमें मिलाएंगे दो प्याज के पेस्ट, टू टीस्पून हरी मिर्च पेस्ट, ढाई चम्मच मैंने लिया है यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट, एक कप दही लिया है। दही खट्टी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल फ्रेश दही होनी चाहिए। सरसों का तेल लिया है 80 ग्राम। नमक लिया है मैंने स्वाद के अनुसार, डेढ़ चम्मच नमक लिया है मैंने एक KG chicken के लिए। हल्दी लिया है मैंने एक चम्मच, लाल मिर्ची का पाउडर लिया है एक चम्मच, Dhaniya powder लिया है एक चम्मच। अब सारे मसालों के साथ chicken को अच्छे से मसल मसल के मिक्स करना है ताकि मसालों का फ्लेवर एंड टेस्ट chicken के अंदर अच्छे से समा जाए। अब जो मैरिनेटेड chicken है इसको कवर करके मैंने रख दिया है रेस्ट पे थर्टी मिनट्स के लिए। आप चाहे तो इसे एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं। जब तक chicken मैरिनेट हो रहा है, चलिए नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। यहाँ दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। आलूओं को अच्छे से साफ़ कर लिया है और सेंटर में से कट कर लिया है। अब आलूओं के पीसेस को सरसों के तेल में फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है क्योंकि ये एक ऑथेंटिक recipe है और इसी तरीके से इस recipe को बनाया गया है। अब हाफ चम्मच नमक और हाफ चम्मच Haldi powder डाल के आलूओं को गोल्डन होने तक, सुनहरा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। जैसे ही आलूओं के कलर सुनहरा गोल्डन हो जाए तब हम निकाल के अलग से रख देंगे। तीन उबले अंडे लिए हैं। अंडों को भी इसी तेल में हल्का फ्राई कर लेंगे। मुश्किल से दो मिनट का वक्त लगेगा अंडों को फ्राई होने के लिए। फ्राई होने के बाद अंडों को निकाल के एक तरफ रख देंगे। अब देख सकते हैं अंडे फ्राई हो गए हैं। अब इसे एक पास से रख देंगे। अब इसी बचे हुए तेल में तीन बड़े साइज़ के प्याज को लंबे स्लाइस में कट करके डालना है। थोड़ी देर भुनेंगे। हमें प्याज का कलर चेंज करके डार्क ब्राउन करना है। जैसे हम लोग बेरेस्ता बनाते हैं ठीक उसी तरह ही वैसे ही कलर में प्याज को लाना है। इस पॉइंट पे जैसे ही प्याज का कलर आ जाता है तो मैरिनेटेड chicken को डाल देना है। अच्छे से मिक्स करना है प्याज के साथ chicken को। पाँच से सात मिनट तक chicken को प्याज के साथ भूनना है। जब तक ना दही और मसाला अच्छे से भून जाए तब तक chicken को भूनते रहना है। ये recipe अंग्रेज़ शासनकाल की एक recipe है। dak bunglow के caretakers, अंग्रेज़ ऑफिसर्स और travellers के रात्रिवास के दौरान फार्म के मुर्गी, अंडे और आलू से ये recipe बनाकर उनको खिलाते थे। करीब करीब पाँच से सात मिनट हो गए हैं chicken को भूनते हुए। आप देख सकते हैं chicken से पानी रिलीज़ हो गया है। आप पाँच मिनट और भुनेंगे और इसी पानी को chicken के अंदर ही सुखा देंगे और इसके साथ डाल देंगे फ्राइड Potatoes. अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे Potatoes और chicken.
आलू बड़े साइज़ में कट कर लिया था तो फ्राई करते टाइम ट्वेंटी परसेंट तक ही पका है, तो इसीलिए आलूओं को अभी डाल देंगे chicken के साथ और कवर करके मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। सिंपल मसालों से बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होती है ये recipe, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप देख सकते हैं कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं मैंने यहाँ, इसे मिक्सी में पाउडर बना लेंगे। आप चाहे तो थोड़ा Pani डाल के इसका पेस्ट बना सकते हैं। ब्रिटिश राज के टाइम पे पैकेट का गरम मसाला नहीं होता था, इसी तरह से गरम मसाला बनाया जाता था। इधर आप देख सकते हैं chicken का Pani सूख चुका है, मसाले अच्छे से भून चुके हैं, chicken भी हमारा टेंडर हो चुका है। अब इसमें डालेंगे gravy के हिसाब से गर्म Pani। मिक्सी का जार धो के उसी Pani का यूज़ किया है मैंने यहाँ। Chicken dak bunglow recipe में gravy थोड़ी पतली रखी जाती है, इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा Pani डालना है, दो तिहाई। अब हम इंतज़ार करेंगे मसालों के पकने का, आलूओं के पकने का और तेल gravy से अलग होने का। पाँच से सात मिनट के लिए chicken को gravy के साथ पकने के लिए छोड़ देंगे। Gravy में बॉयल आ चुका है, आप देख सकते हैं। अब इसमें फ्राइड Eggs डाल देंगे। जो गरम मसाला बनाकर रखे थे अब इसमें मिला देंगे। एक बार अच्छे से गरम मसाले को gravy के साथ स्टर कर देंगे, इससे गरम मसाले का जो फ्लेवर है वो gravy के अंदर आ जाएगा। अब दो हरी मिर्च इसमें डाल देंगे एक्स्ट्रा स्पाइसेस के लिए। अब कवर करके स्टैंडिंग टाइम पे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, देख लीजिए dak bunglow chicken का फाइनल लुक। Recipe अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट recipe में, तब तक खूब ख्याल रखना अपना। Thanks for watching.